इवनिंग फ्रेंड्स, मैं आपका संध्या क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे, अनुसंधान के बारे में पढ़ेंगे, यानी research center के बारे में पढ़ेंगे, जो आपकी गवर्नमेंट जॉब में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा फ्रेंड्स। तो बताना चाहूँगी इस वीडियो को हम ट्रिक के माध्यम से पढ़ेंगे, जो क्वेश्चन होगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, रिसर्च का मतलब होता है अनुसंधान, यानी अनुसंधान सेंटर बोलते हैं हिंदी में इसको, research center को। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन एग्रीकल्चरल research center, यानी कि खेती का जो research center है कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। तो जो इसका ट्रिक रहेगा, खेती कहाँ पे बसता है? हमारे दिल में बसता है, तो दिल से हो गया न्यू दिल्ली। सेकंड क्वेश्चन है, सेंट्रल राइस research center, यानी कि चावल का अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? कटक में है। तो देखिए, जब भी आप चावल खाते हैं तो हमेशा कट कट की आवाज़ आती है, तो कट कट से हो गया कटक, जो कि उड़ीसा के अंदर आता है। और थर्ड क्वेश्चन है, central sugar cane research centre, यानी कि गन्ना का अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? कोयम्बटूर में है, जो कि तमिलनाडु के अंदर आता है। चलिए तो फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। सेंट्रल पोटैटो research center, यानी कि आलू का अनुसंधान कहाँ पे है? शिमला में है, जो कि हिमाचल प्रदेश की कैपिटल का क्या नाम है? शिमला है। तो देखिए, हमारे घर पे हमेशा आलू और शिमला मिर्च की सब्जी बनती है, तो इसीलिए याद रखेंगे, आलू जहाँ भी आ जाए वहाँ पे शिमला लग जाएगा। तो आलू और शिमला मिर्च की सब्जी जो होती है बहुत ज़्यादा फेमस होती है, तो शिमला मिर्च से याद रखेंगे शिमला। तो फिफ्थ क्वेश्चन है, सेंट्रल तंबाकू research center, यानी कि तंबाकू का अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? राजामुंद्री में है। राजामुंद्री आंध्र प्रदेश में आता है। तो देखिए, इसको ट्रिक से मैं आपको बता देती हूँ कैसे इसे याद रख सकते हैं। तो देखिए, जो एंशियंट टाइम में यानी प्राचीन काल में जो राजा थे हमेशा तंबाकू का सेवन करते थे, तो राजा से होगा राजा मुंद्री, जो कि आंध्र प्रदेश में है। तो जो पहले के जो राजा थे वो क्या करते थे? तंबाकू का सेवन करते थे, तो राजा से राजा मुद्री, जो कि आंध्र प्रदेश के अंदर आता है। सिक्स सिक्स क्वेश्चन है, central process research sorry central forest research centre, यानी कि वन अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? देहरादून में है। तो देखिए, मैं इसका ट्रिक बता देती हूँ, जो कि देहरादून इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स। तो जब भी आप जंगल में जाते हैं यानी फॉरेस्ट में जाते हैं तो आपको हमेशा डर लगता है, तो डर से हो गया देहरादून, जो कि उत्तराखंड की कैपिटल का ना, नाम है देहरादून। सेवेंथ क्वेश्चन है, नेशनल शुगर research center, यानी कि चीनी अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? कानपुर में है, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। तो देखिए, अब ज़्यादा आप चीनी खाएंगे तो कौवा जो है कान लेके जाएगा। तो देखिए, ज़्यादा चीनी मत खाओ। और जैसे हम छोटे बच्चों को डराते हैं कि ज़्यादा चीनी मत खाओ, कौवा कान लेके चला जाएगा, तो कान से कानपुर होगा, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। एट क्वेश्चन है इंडियन लाख research center, यानी कि लाख research center कहाँ पे है? रांची में है। तो देखिए हमेशा फेमस है लाख की चूड़ियाँ बिहार, यूपी और वेस्ट बंगाल एंड झारखंड में बहुत ज़्यादा फेमस है। तो लाख की चूड़ियाँ जहाँ पे फेमस रहेगी वहीं पे तो research center होगा ना, तो लाख research center से होगा, यानी कि लाख की चूड़ी कहाँ फेमस है? रांची में है, जो कि झारखंड की कैपिटल का नेम है रांची। नाइन क्वेश्चन है नेशनल डेयरी research center, जो कि करनाल में आता है। तो देखिए मैं इसका ट्रिक बता देती हूँ, जो कि हरियाणा के अंदर आता है। करनाल कहाँ पे है? हरियाणा में है। तो देखिए इसका मैं ट्रिक बता देती हूँ कि देखिए सबसे ज़्यादा जो खेती है पंजाब और हरियाणा में होती है। तो देखिए जहाँ पे सबसे ज़्यादा खेती होगी वहीं पे तो, तो सबसे ज़्यादा पशु रहेंगे ना, तो फिर डेयरी से का क्या होगा इसका? हरियाणा में होगा, यानी कि करनाल में होगा। तो टेन क्वेश्चन है, टेन क्वेश्चन है फ्यूल research center, यानी कि ईंधन का अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? धनबाद में है। तो देखिए इसका जो ट्रिक रहेगा फ्रेंड्स कि देखिए सबसे ज़्यादा जो खनिज है उड़ीसा, झारखंड में पाया जाता है। तो देखिए फ्यूल का research center कहाँ पे रहेगा? धनबाद में, यानी झारखंड में रहेगा। जहाँ पे सबसे ज़्यादा खनिज पाया जाता है वहीं पे research center रहेगा। तो फ्यूल का यानी रिसर्च, research center कहाँ पे है? धनबाद में है। तो इलेवन क्वेश्चन है लेदर research center, यानी कि चमड़े का अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? चेन्नई में है, जो कि तमिलनाडु की कैपिटल का नेम है चेन्नई। तो देखिए मैं इसका ट्रिक बता देती हूँ। देखिए आप ये वर्ड आपने याद रखना है, चैनल, चैन से होगा चेन्नई, एल से होगा लेदर। ट्वेल्व क्वेश्चन है सेंट्रल माइनिंग research center, यानी कि धनबाद रहेगा इसका आंसर, जो कि झारखंड के अंदर आता है। तो देखिए माइनिंग यानी कि माइनिंग का मतलब होता है खोदना। देखिए जहाँ पे सबसे ज़्यादा खनिज रहेगा वहीं पे खुदाई होगी ना, तो देखिए हमेशा झारखंड में खुदाई होती है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा धनबाद रहेगा। तो थर्टीन क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए थर्टीन क्वेश्चन है सेंट्रल ड्रग research center, यानी कि ड्रग research center कहाँ पे है? लखनऊ में है। तो देखिए आजकल कोरोना चला हुआ है, यानी कोविड नाइन्टीन चला हुआ है। तो देखिए मैं इसका ट्रिक रहेगा कि देखिए मतलब ऐसी अब बुरी हालत हो गई है हमारे इंडिया की, अब कि बहुत सारे लोगों को मेडिसिन नहीं मिल पा रही। तो जिसका लक है, यानी लक से होगा लखनऊ, यानी कि जिसका लक है उसी को ड्रग मिलेगा, यानी जिसका यानी कि जिसका लक है उसी को ड्रग मिलेगा, लक से लखनऊ होगा। और फोर्टीन क्वेश्चन है इंडियन मेट्रोलॉजिकल सेंटर, यानी कि इसका जो आंसर रहेगा पुणे एंड दिल्ली रहेगा। तो देखिए सबसे जो मेट्रोलॉजिकल जो सेंटर है पुणे एंड दिल्ली है। तो इसका जो ट्रिक बता देती हूँ फ्रेंड्स, किसे कैसे याद रख सकते हैं। देखिए M M P D, M P D आपने याद रखना है, M P D, M P D, M से मेट्रोलॉजिकल, पी से पुणे, डी से दिल्ली। एम पी डी, एम से मेट्रोलॉजिकल, पी से पुणे, डी से दिल्ली। यानी कि मेट्रोलॉजिकल जहाँ भी आ जाता है तो इसका जो राइट आंसर रहेगा पुणे एंड दिल्ली रहेगा। यानी कि मेट्रोलॉजिकल का अनुसंधान सेंटर कहाँ पे है? पुणे एंड दिल्ली में है। जो फिफ्टीन क्वेश्चन है रमन research center, इसका जो राइट आंसर है बेंगलोर में है। तो ये तो कॉमन क्वेश्चन है फ्रेंड कि जो रमन research center कहाँ पे है? बेंगलोर में है। तो देखिए और सिक्सटीन क्वेश्चन है सेंट्रल साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट सेंटर यानी research center, इसका जो आंसर रहेगा चंडीगढ़ रहेगा। तो देखिए जो इंस्ट्रूमेंट होता है, जो साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट होता है हमेशा चांदी के बनता है। तो जो चांदी रहेगा यानी चंडीगढ़ रहेगा, तो चांदी से चंडीगढ़, यानी कि साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट से याद रखेंगे। जो इंस्ट्रूमेंट बनते हैं किसके बनते हैं? चांदी से बनते हैं, तो चांदी से चंडीगढ़। और सेवनटीन क्वेश्चन है national metro metallurgical research centre, यानी कि जो इसका राइट आंसर रहेगा जमशेदपुर रहेगा, जो कि झारखंड में आता है। तो देखिए जमशेदपुर को स्टील सिटी भी कहा जाता है, यानी कि इस्पात सी, यानी इस्पात शहर भी कहा जाता है, यानी कि इस्पात शहर भी कहा जाता है। तो देखिए जहाँ पे सबसे ज़्यादा स्टील रहेगा वहीं पे उसका research center रहेगा। तो देखिए research center कहाँ पे है मेटल का? जमशेदपुर में है। तो ये आपको याद रहेगा फ्रेंड्स। जमशेदपुर को क्या कहा जाता है? स्टील सिटी भी कहा जाता है, इसलिए जो स्टील का research center है जमशेदपुर में है, जो कि झारखंड के अंदर आता है। तो देखिए एटीन क्वेश्चन है central salt marine chemical research centre, जो कि भावनगर में है। तो देखिए जब भाव, इसका ट्रिक है कि जब भी हम रोते हैं यानी भाव व्यक्त करते हैं तो हमेशा जो हमारे आंसू होता है, आंसू में सोडियम क्लोराइड पाया जाता है यानी नमक पाया जाता है। जब भी हम अपना भाव व्यक्त करते हैं हमेशा साल्ट निकलता है यानी नमक निकलता है। तो देखिए भाव से होगा भावनगर और साल्ट से होगा नमक। इसे याद रखेंगे, जहाँ पे साल्ट मैरीन आ जाए वहाँ पे भावनगर आंसर पे टिक करना है आपने। जो 19 क्वेश्चन है, archaeological survey of India and India museum research centre, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा कोलकाता रहेगा। तो देखिए आर्कियोलॉजिकल यानी कि जब भी हम चूल्हे में आँच लगाते हैं हमेशा कोयला निकलता है, आँच लगाते हैं तो हमेशा कोयला निकलता है, तो कोयला से कोलकाता होगा। कोल निकलता है यानी कोल, कोल जब भी हम आँच लगाते हैं तो हमेशा कोल निकलता है, कोल से होगा कोयला, तो कोल से होगा कोलकाता, जो कि वेस्ट बंगाल की कैपिटल का नेम है। फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी कि जहाँ मतलब वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा जूट की पैदावार सबसे अच्छी होती है। तो देखिए जो ट्वेंटी क्वेश्चन है, central jute technological research centre, जिसका जो राइट आंसर रहेगा कोलकाता रहेगा। तो फ्रेंड्स जहाँ पे सबसे ज़्यादा जूट की पैदावार अच्छी होगी वहीं पे research center रहेगा। तो जूट कहाँ पे होता है फ्रेंड्स? सबसे ज़्यादा कोलकाता में होता है, जो कि वेस्ट बंगाल की कैपिटल का नेम है। तो देखिए इससे ट्रिक्स याद हो गया होगा कि जूट की पैदावार सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है? अच्छी कोलकाता में होती है। तो को जो जूट का research center कहाँ पे है? कोलकाता के अंदर है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, सेंट्रल कोकोनट research center जो कि केसरगोड केरला में है। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो स्टेट समुद्र के किनारे रहेगा वहाँ पे, यानी जहाँ की मिट्टी रेतीली रहेगी वहाँ पे कोकोनट की पैदावार अच्छी रहेगी। तो जो केरला है यहाँ पे है, समुद्र के किनारे है। तो इस ट्रिक से याद रख सकते हैं कि केरला में कोकोनट की पैदावार अच्छी होती है, इसलिए केरला में कोकोनट का research center है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, टेक्सटाइल research center, यानी कि जो इसका आंसर है अहमदाबाद है, अहमदाबाद जो कि गुजरात में आता है। तो देखिए टेक्स्ट लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। टेक्स्ट का मतलब होता है अक्षर यानी वर्ड, टेक्स्ट लिखना बहुत ही अहम है। अहम से अहमदाबाद जो कि गुजरात के अंदर आता है। चलिए ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन पे चलते हैं। एम्स यानी कि एम्स कहाँ पे है? न्यू दिल्ली है। ये कॉमन क्वेश्चन है फ्रेंड्स। एम्स का जो फुल फॉर्म है All India Institute of Medical Science, यानी एम्स का ये फुल फॉर्म आप याद रख सकते हैं, ये रहेगा। इसका जो राइट आंसर रहेगा न्यू दिल्ली रहेगा।
ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है नेशनल एरोनॉटिकल research center, जो इसका राइट आंसर है बेंगलोर में है। तो देखिए ए के बाद क्या आता है? बी आता है। तो एरोनॉटिकल यानी कि ए एरोनॉटिकल में जो फर्स्ट वर्ड है ए है, तो ए के बाद क्या आता है? बी आता है। तो एरोनॉटिकल अगर जहाँ भी आ जाता है तो बी आपने टिक कर देना है, यानी बी से बेंगलोर हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनियोग्राफी, यानी कि तो देखिए ओशियन का मतलब क्या होता है? सागर होता है। जो इसका राइट आंसर रहेगा पणजी रहेगा। तो देखिए फ्रेंड्स जो यानी गोवा की कैपिटल का क्या नाम है? पणजी है। तो देखिए जो गुजरात है, यहाँ पे गुजरात, यहाँ पे गुजरात है, यहाँ पे महाराष्ट्र है, यहाँ पे गोवा है, यहाँ पे कर्नाटका है, यहाँ पे केरला है। तो देखिए जो गोवा है छोटा सा है जो कि समुद्र के किनारे है। तो देखिए जहाँ पे सबसे ज़्यादा गोवा को लैंड ऑफ बीच भी कहा जाता है, यानी कि बीच का मतलब होता है समुद्र का तट यानी किनारा। तो देखिए लैंड ऑफ बीच भी कहा जाता है गोवा को। तो देखिए जहाँ पे सबसे ज़्यादा बीच होगा वहीं पे research center होगा, यानी कि जहाँ पे सबसे ज़्यादा सागर होगा वहीं पे research center होगा। तो ओशनियोग्राफी का मतलब होता है, ओशन का मतलब होता है ओशन का मतलब होता है सागर, ग्राफी का मतलब होता है स्टडी, यानी कि जहाँ पे सबसे ज़्यादा सागर होगा वहीं पे research center होगा। जिसका जो राइट आंसर रहेगा पणजी रहेगा। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है नेशनल जियोफिजिक्स research center, जिसका जो राइट आंसर है हैदराबाद। तो देखिए जी के बाद क्या आता है? एच आता है। तो जियोफिजिक्स यानी जी के बाद क्या आता है? एच आता है, तो एच से हैदराबाद। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है national sorry Indian Institute of Petroleum, जो इसका राइट आंसर है देहरादून है। तो देखिए इसका ट्रिक रहेगा कि जब भी पेट्रोल जलता है तो हमेशा धुएँ का ढेर लग जाता है, ढेर से देहरादून होगा। पेट्रोलियम जब भी जलता है धुएँ का ढेर लग जाता है, ढेर से देहरादून। और ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, ट्वेंटी एट क्वेश्चन है national sorry central building research centre, जो कि रुड़की में है। रुड़की आता है फ्रेंड्स उत्तराखंड में है, जो कि शिवालिक पहाड़ियों पे स्थित है, यानी कि शिवालिक पहाड़ियों पे सिचुएटेड है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर रहेगा रू, मतलब देखिए बिल्डिंग पे चढ़ते ही हमारे रूह कांप जाते हैं, यानी कि बिल्डिंग पे चढ़ते ही हमारे रूह कांप जाते हैं, रूह से होगा रुड़की।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, thank you, welcome.